Hello guys, welcome to Piyush PCS और आज हम लोग देख रहे हैं इतिहासकालीन संबंधित तथ्य। आज का विषय है क्रिप्स_मिशन 1942। तो चलिए देखते हैं। ब्रिटिश प्रधानमंत्री चर्चिल द्वारा सर स्टैफर्ड क्रिप्स के नेतृत्व में मार्च 1942 में क्रिप्स_मिशन भारत भेजा गया, जिसका उद्देश्य भारत के राजनीतिक गतिरोध को दूर करना था। हालांकि इस मिशन का वास्तविक उद्देश्य द्वितीय विश्व युद्ध में भारतीयों को सहयोग प्रदान करने के लिए उन्हें फुसलाना था। इस मिशन के दो अन्य सदस्य थे ए वी अलेक्जेंडर तथा पैथिक लॉरेंस। इस मिशन ने जो प्रस्ताव प्रस्तुत किए उसके प्रमुख प्रावधान कुछ इस प्रकार थे। डोमिनियन राज्य के दर्जे के साथ एक भारतीय संघ की स्थापना की जाएगी। भारतीय संघ राष्ट्रमंडल के साथ अपने संबंधों के निर्धारण में स्वतंत्र होगा तथा संयुक्त राष्ट्र संघ एवं अन्य अंतर्राष्ट्रीय निकायों एवं संस्थाओं में अपनी भूमिका को स्वयं निर्धारित करेगा। युद्ध की समाप्ति के बाद नए संविधान निर्माण के लिए संविधान निर्माण सभा का गठन किया जाएगा। इसके कुछ सदस्य प्रांतीय विधायिकाओं द्वारा निर्वाचित किए जाएंगे तथा कुछ राजाओं द्वारा मनोनीत किए जाएंगे। संविधान सभा द्वारा निर्मित संविधान जिन प्रांतों को स्वीकार नहीं होगा वे भारतीय संघ से पृथक होने के अधिकारी होंगे। पृथक होने वाले प्रांतों को अपना पृथक संविधान बनाने का अधिकार होगा। देसी रियासतों को भी इसी प्रकार का अधिकार होगा। नवगठित संविधान सभा तथा ब्रिटिश सरकार सत्ता के हस्तांतरण और प्रजातीय एवं धार्मिक अल्पसंख्यकों के हितों की रक्षा के मुद्दे को आपसी समझौता द्वारा हल करेंगे। नए भारतीय संविधान के निर्माण होने तक भारतीयों की रक्षा का उत्तरदायित्व ब्रिटिश सरकार पर होगा। गवर्नर जनरल की समस्त शक्तियां पूर्ववत बनी रहेंगी। क्रिप्स_मिशन 23 मार्च 1942 को दिल्ली पहुंची। कांग्रेस की ओर से जवाहरलाल नेहरू तथा मौलाना अबुल कलाम आजाद को क्रिप्स_मिशन के संदर्भ में परीक्षण एवं विचार विमर्श करने के लिए अधिकृत किया गया। प्रस्ताव से संबंधित तथ्य था। महात्मा गांधी ने इस प्रस्ताव को दिवालिया बैंक के नाम भविष्य तिथि में भुनाने वाला चेक, आउटडेटेड चेक कहा, जबकि पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा क्रिप्स प्रस्ताव एक ऐसे बैंक के नाम चेक है जो टूट रहा है। मुस्लिम लीग ने भी इसे अस्वीकार कर दिया क्योंकि इसमें पाकिस्तान का उल्लेख नहीं था। 11 अप्रैल 1942 को इसे वापस ले लिया गया। इसी के साथ आज का सेशन समाप्त होता है। कैसा लगा आप लोग को जरूर बताएं। जय हिंद, जय भारत।